नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 18 जनवरी 2022 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। तीन इश्यूज आज हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इशू डिस्कस करेंगे लाइव स्टॉक सेक्टर से संबंधित। जैसा आप, आपने बोला था, सजेशन दिया था कि पॉइंट वाइज फॉर्म में और डिवाइड करके अलग अलग कैटेगरीज में, जैसे चैलेंजेस क्या है, सरकार क्या कर रही है, उस लिहाज से इस आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। और ये जो आर्टिकल है 2022 में क्या क्या सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, एम के नारायणन जो पहले इंडिया के एनएसए थे और वेस्ट बंगाल के गवर्नर भी रह चुके हैं, उन्होंने ये आर्टिकल लिखा है 2022 में सिक्योरिटी चैलेंजेस से संबंधित, तो ये आर्टिकल भी हम डिस्कस करेंगे। ये है लिथुआनिया वर्सेस चाइना। देखो डायरेक्टली तो मतलब इंडिया बीच में नहीं है, लेकिन जो कुछ इनके बीच में चल रहा है ना, उससे इंडिया को लेसन्स सीखने की आवश्यकता है। दो तीन लेसन इंडिया के लिए लिखे गए हैं, तो इनडायरेक्टली इस आर्टिकल का यूज होगा। तो ब्रीफ में डिस्कस कर लेंगे कि लिथुआनिया और चाइना की लड़ाई क्यों चल रही है। ये क्वेश्चन है जो आपको अटेम्प्ट करना है। Discuss with examples pattern in distribution of livestock based industry in India. 250 words में आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। आज की डिस्कशन के आधार पर इस क्वेश्चन का आंसर आप नहीं दे पाओगे, आपको थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ेगी। कोट है बेंजामिन फ्रैंकलिन, इन्होंने कहा था नॉलेज में जो इन्वेस्टमेंट है ना, उसका इंटरेस्ट हमेशा मिलता है। तो अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल हमारे देश में लाइव स्टॉक सेक्टर से संबंधित है। लाइव स्टॉक सेक्टर मतलब पशुपालन। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। शुरुआत में कुछ डेटा देखिए। देखो जो बीसवां लाइव स्टॉक का सेंसस कंडक्ट हुआ था, उसके अनुसार हमारे देश में लाइव स्टॉक की टोटल पॉपुलेशन है 537 मिलियन, यानी टोटल हमारे देश में पाँच मिलियन पशु हैं। और इनमें से देखो ऑलमोस्ट 96 परसेंट जो पशु हैं ना, वो तो आपको रूरल एरियाज में देखने को मिलेंगे। अर्बन एरियाज में थोड़ी ना पशु देखने को मिलते हैं, बहुत कम। बट देखो दिक्कत ये है, ग्रामीण इलाकों में पशु चिकित्सा एक मेजर चैलेंज है। बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि जो लाइव स्टॉक फार्मर्स हैं अपने पशु को ले जाते हैं दूर दराज के इलाकों में उस पशु का इलाज करवाने के लिए। तो इस वजह से रूरल एरियाज में अच्छी पशु चिकित्सा ना अवेलेबल होने की वजह से बहुत सारे पशु ऐसे होते हैं जो समय से पहले उनकी डेथ हो जाती है, उनकी प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है किसी ना किसी प्रकार के डिजीज़ की वजह से। तो ये एक सबसे बड़ा चैलेंज है। चैलेंजेस देखो और भी हैं, एक एक करके हम डिस्कस करते हैं। गांव में देखो ट्रीटमेंट की फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं होती, लेकिन इसके साथ साथ इवन टेस्टिंग की फैसिलिटी भी अवेलेबल नहीं होती। अब आपको पता है जूनोटिक डिजीज़ तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं, मतलब ऐसे डिजीज़ जो एनिमल से ह्यूमन बींग्स में फैलते हैं, ऐसे डिजीज़ की संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है। तो गांव में कम से कम टेस्ट करवाने की, पशुओं का टेस्ट हो सके वो फैसिलिटी तो अवेलेबल होनी चाहिए ना, लेकिन अभाव देखने को मिलता है। हमारे देश में ज़्यादातर गांव में जो क्वैक होते हैं यानी झोला छाप डॉक्टर, अनट्रेंड होते हैं, लेकिन फिर भी वो अपनी दुकान ओपन करके बैठ जाते हैं, वो इलाज करते हैं पशुओं का। अब उनको पता नहीं कि दवाई अगर देनी है एनिमल को, कितनी देनी है, कम मात्रा में देनी है, ज़्यादा मात्रा में देनी है। तो बहुत बार तो देखो वो बहुत बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब कर देते हैं और बहुत बार कम एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब कर देते हैं। इसका रिजल्ट ये निकलता है, पशुओं में ना एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस डेवलप हो जाता है। एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस डेवलप होने का मतलब ये है कि पहले पशु के ऊपर गोली का असर हो रहा था, टेबलेट ली असर हो रहा था, लेकिन एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस की वजह से गोली का असर होना ही बंद हो गया। तो ये होता है जब झोला छाप डॉक्टर पशु का इलाज करते हैं या फिर जो किसान है खुद से ही पशुओं को गोलियां वगैरह दे देते हैं। इसके बाद आता है नेक्स्ट चैलेंज। देखो एम के जैन कमेटी रिपोर्ट में कहा गया था जो लाइव स्टॉक फार्मर्स है ना, उनको तो बाकी एग्रीकल्चर फार्मर्स के अपेक्षाकृत क्रेडिट यानी लोन काफ़ी मुश्किल से मिलता है, इंश्योरेंस भी इनका मुश्किल से होता है as comparison to traditional agriculture farmers. और ज़्यादातर हमारे देश में जो लाइव स्टॉक फार्मर्स है ना, उनके पास दो से लेकर चार पशु तक हैं, मतलब छोटे किसान हैं लाइव स्टॉक फार्मर्स। और 70 परसेंट जो इंडिया में मिल्क की सप्लाई होती है ना, वो उन फार्मर्स से होती है जिनके पास पाँच से कम एनिमल हैं। अब सोच के देखिए, पाँच से कम एनिमल हैं एक लाइव स्टॉक फार्मर के पास, अगर उसका पशु बीमार हो जाते हैं, ठीक से इलाज नहीं हो पाता है, कोई डिजीज इन्फेक्ट कर रहा है, तो प्रोडक्टिविटी का कितना लॉस होगा। यहाँ पे देखो एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, अगर किसी पशु को मैस्टाइटिस है, मैस्टाइटिस देखो एक ऐसा डिजीज है जिसमें ब्रेस्ट टिश्यूज में इन्फेक्शन हो जाता है, तो इस डिजीज की वजह से एक दिन में कितने दूध का नुकसान होता है, दस लीटर। अब दस लीटर को अगर आप कन्वर्ट करोगे तो ये हुआ तीन सौ से लेके साढ़े तीन सौ रुपये का नुकसान हो जाता है एक दिन में। वैसे तीस से लेके पैंतीस के बीच दूध का रेट सही है ना, जो ये अमूल वाले, मदर डेयरी वाले, ये तो काफ़ी महंगा बेचते हैं। खैर देखो ज़्यादातर फार्मर्स के लिए अगर किसी एनिमल को कोई डिजीज़ हो जाता है या फिर भगवान ना करे डेथ हो जाती है, तो उस फार्मर के लिए तो ना अपना जीवन यापन चलाना मुश्किल हो जाता है, ये दिक्कत है। और रूरल एरियाज में ना ड्रग डिस्ट्रीब्यूटर के जो सेल्समैन है ना, उनकी संख्या इंक्रीज होती जा रही है। ये दवाई ले लो, ये दवाई ले लो, इससे आपका पशु की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी। तो फार्मर्स कई बार ड्रग दे देते हैं एनिमल्स को प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करने के चक्कर में, लेकिन उसके काफ़ी सारे साइड इफेक्ट्स होते हैं, अलग अलग तरह के डिजीज से इन्फेक्ट हो जाते हैं पशु। तो ये सारे चैलेंजेस फार्मर्स फेस करते हैं लाइव स्टॉक सेक्टर में। अब बात करें सरकार क्या कर रही है। सरकार का एक प्रोग्राम है livestock health and disease control programme. जैसा कि देखो नाम से ही जाहिर है, इस प्रोग्राम में सरकार का फोकस है ग्रामीण इलाकों में पशुओं को वेटनरी सर्विसेज प्रोवाइड की जाएं, यानी पशु चिकित्सा की जो सर्विसेज है ना वो प्रोवाइड की जाएं।
मोबाइल वेटनरी यूनिट्स की सहायता से। मोबाइल वेटनरी यूनिट्स क्या होते हैं? चार पहियों का व्हीकल होता है जिसमें काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती है, जैसे एक डॉक्टर होता है जो वेटनरी डॉक्टर होता है, एक पैरा वेटनरी डॉक्टर होता है, एक ड्राइवर कम अटेंडेंट होता है, काफ़ी सारे टेस्ट करने की फैसिलिटी उपलब्ध होती है उस व्हीकल में, ड्रग्स उपलब्ध होती हैं। जैसे आप तस्वीर भी देख लीजिए, इस प्रकार के व्हीकल होते हैं और इसमें काफ़ी सारी सर्विसेज होती हैं, एक प्रॉपर स्टाफ होता है जिसमें वेटनरी डॉक्टर, पैरा वेटनरी और ड्राइवर कम अटेंडेंट, ये सारे लोग होते हैं। तो ये जो मोबाइल वेटनरी यूनिट्स है ना, इस प्रकार की गाड़ियाँ, ये देखो बहुत काम की हैं। जैसा शुरुआत में हमने डिस्कस किया कि ग्रामीण इलाकों में अच्छे वेटनरी हॉस्पिटल्स उपलब्ध नहीं हैं, तो ये जो गाड़ियाँ हैं ना, ये ग्रामीण फार्मर्स के घरों में जाके पशुओं का इलाज कर सकती हैं। ऐसा नहीं है कि ये नया कंसेप्ट है, इससे पहले भी सरकार लाइव स्टॉक फार्मर्स को डोर स्टेप सर्विसेज प्रोवाइड करती थी, लेकिन वो सर्विसेज ना ज़्यादातर वैक्सीनेशन, लाइव स्टॉक की vaccination, artificial insemination, artificial insemination में क्या होता है, आर्टिफिशियल ढंग से स्पर्म जो है फीमेल के सर्विक्स में इंट्रोड्यूस किया जाता है रिप्रोडक्शन के लिए। तो पहले इस इस प्रकार की सर्विसेज पे ज़्यादा फोकस हुआ करता था, लेकिन अब जो ये मोबाइल वेटनरी यूनिट्स है ना, इनमें तो प्रॉपर स्टाफ है, काफ़ी तरह के टेस्ट कर सकती हैं, काफ़ी तरह के ड्रग्स होते हैं इलाज के लिए, तो ये ज़्यादा रिसोर्सफुल हैं इस प्रकार की यूनिट्स। तो ये जो प्रोग्राम है ना जिसके बारे में हमने डिस्कस किया, जिसके तहत इस प्रकार की गाड़ियां लॉन्च की जाती हैं, प्रोग्राम का नाम क्या है बताइए? अभी भी तो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया, L H N D C, यानी कि livestock health and disease control. तो इस स्कीम में देखो ये प्लान किया गया है कि हर एक लाख एनिमल्स के पीछे कम से कम एक मोबाइल वेटनरी यूनिट हो, लेकिन अगर टेरेन डिफिकल्ट है तो मोबाइल वेटनरी यूनिट्स की जो संख्या है वो इंक्रीज भी की जा सकती है। वे फॉरवर्ड में ये कहा जाता है, अब देखो हमारे देश में विभिन्न राज्य ये वो मोबाइल वेटनरी यूनिट्स का जो कंसेप्ट है ना वो धीरे धीरे अडोप्ट कर रही हैं, तो बहुत सारे वेटनरी डॉक्टर्स और उनके असिस्टेंट्स को रोजगार भी मिलेगा। अब तो जब ये कोविड नाइन्टीन की महामारी आई तो पशु चिकित्सा के सेक्टर में भी नई नई इनोवेशंस आई, जैसे वीडियो कंसल्टेशन सेशन। इस वीडियो कंसल्टेशन सेशंस की सहायता से दूर दराज के ग्रामीण इलाकों में कोई पशु है तो पशु का जो फार्मर है वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सहायता से पशु चिकित्सक से राय ले सकता है कि क्या किया जाए ऐसी सिचुएशन में जब पशु बीमार है। तो कहने का मतलब ये है, आने वाले समय में देखो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और ज़्यादा देखने को मिलेगी इस लाइव स्टॉक सेक्टर में, और live stock live stock sector में अभी फिलहाल इनोवेशंस का स्कोप काफ़ी ज़्यादा है और उसी का ये एक एग्जाम्पल है मोबाइल वेटनरी यूनिट्स। चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ।
इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल 2022 में सिक्योरिटी चैलेंजेस से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। एम के नारायण के द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। इनके अनुसार देखो 2022 में काफ़ी सिक्योरिटी चैलेंजेस देखने को मिलेंगे। एक तो देखो वर्ल्ड में पीस के लिए, स्टेबिलिटी के लिए जो रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर होना चाहिए ना, वो रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर नहीं देखने को मिल सकता है 2022 में। इसका देखो सिंपल भाषा में मतलब ये है, अब कायदे से हर एक चीज़ को लेके कन्वेंशंस हैं, जैसे हाई वाटर है, ऐसा पानी जिस पर किसी देश का हक नहीं है, उसमें नेविगेशन संबंधित रूल्स बना रखे हैं, इंटरनेशनल कन्वेंशंस हैं, लेकिन जो पावरफुल कंट्री है ना, वो अपनी मनमानी करते हैं, जैसे चाइना, यूएसए। अब काइंड ऑफ हर एक देश के पास सोवरेनिटी का अधिकार है, वो अपने खुद के जो मामले हैं खुद से हैंडल कर सकता है, लेकिन आवश्यकता पड़ने पर यूएसए जैसे देश किस प्रकार से विभिन्न देशों की सोवरेनिटी को वायलेट करते हैं वो आप सब लोग जानते हो। तो ये सिंपल मतलब है कि रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर का ना होना, यानी इंटरनेशनल कन्वेंशन से, इंटरनेशनल लॉ से, इंटरनेशनल रूल्स को फॉलो ना करना। नेक्स्ट देखो, डेमोक्रेसी ना वर्ल्ड के कई सारे देशों में खतरे में है। कई सारे देशों में अथॉरिटेरियन रूलर्स का इमरजेंस देखने को मिल रहा है, जैसे टर्की में एग्जांपल ले सकते हो आप अर्दगन का। इसके बाद आर्टिकल में यह कहा जाता है डेमोक्रेटिक जो वैल्यूज है ना वो भी खतरे में आई हैं काफ़ी सारे देशों में। फ़र्क ये है, पहले ना यूएसए डेमोक्रेटिक वैल्यूज को, डेमोक्रेसी को काफ़ी सपोर्ट किया करता था, लेकिन आजकल यूएसए भी वैसा हो गया कि हमें फ़र्क नहीं पड़ता डेमोक्रेसी कहाँ पे है कहाँ पे नहीं है। मतलब यूएसए की जो सोच है ना डेमोक्रेसी के प्रति, उसमें भी बदलाव देखने को मिला है। नेक्स्ट चैलेंज 2022 में चाइना से संबंधित है। चाइना का काफ़ी तेज़ी से राइज हुआ है, आपको पता है पिछले कुछ सालों में। 2020 में चाइना की जो जीडीपी है ना वो 15.66 ट्रिलियन डॉलर्स की है। ये यूएसए की इकोनॉमी से भी बड़ा साइज है। तो चाइना डिमांड कर रहा है कि हमें हमारी औकात के हिसाब से रिकॉग्नाइज किया जाए, हमारी उतनी ही पॉलिटिक्स में पावर होनी चाहिए इकोन जितनी हमारी इकोनॉमी का साइज है। लेकिन यूएसए ये मानने को तैयार नहीं है, इस वजह से यूएसए और चाइना के बीच टकराव देखने को मिल सकता है 2022 में अलग-अलग फॉर्म्स में। इससे संबंधित क्वेश्चन भी इस बार यूपीएससी ने पूछा था, आपको याद होगा, जो शुरुआत में भी मैंने आपको बताया। चाइना अलग-अलग क्षेत्रों में यूएस को चैलेंज कर रहा है, जैसे हाल ही में हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी का टेस्ट किया चाइना ने। चाइना ने देखो हांगकांग में भी वन कंट्री दो सिस्टम को छोड़ दिया और हांगकांग के लोगों को जो फ्रीडम हासिल थी वो छीन ली गई। ताइवान को अब चाइना बार-बार धमकी दे रहा है। 2022 में ताइवान को लेकर यूएस और चाइना के बीच चिंगारी जो है वो भड़क सकती है। कुछ एक्सपर्ट्स वैसे ही देखो ये भी बोलते हैं कि चाइना की जो इकोनॉमिक प्रोफाइल है ना, पिछले एक, एक दो सालों में वो कमज़ोर हुई है, क्योंकि चाइना की एवरेज एज भी अब इंक्रीज हो रही है।
तो चाइना की इकोनॉमिक प्रोफ़ाइल तो कमज़ोर हो रही है, आने वाला समय चाइना की इकोनॉमी के लिए अनसर्टेन है। बट चाइना इस चीज़ को स्वीकार करने को तैयार नहीं है। चाइना कहता है कम से कम एशिया पैसिफिक रीजन में ज़्यादा कार्ड्स हमारे पास हैं एज कंपेरिजन टू यूएसए। तो एशिया पैसिफिक रीजन में जहाँ देखो एक तरफ़ यूएसए ने क्वाड का निर्माण किया, ओकस इमर्ज होकर आया, दूसरी तरफ़ चाइना अपनी डोमिनेंस छोड़ने को तैयार नहीं है एशिया पैसिफिक रीजन में। तो चाइना का चैलेंज देखने को मिलेगा 2022 में। उसके बाद आती, बारी आती है रशिया की। रशिया और यूक्रेन के बीच टेंशन से आपको पता है, यूक्रेन बॉर्डर पर रशिया ने अपने एक लाख से ज़्यादा ट्रूप्स को डिप्लॉय किया हुआ है। मांग ये रखी है, यूक्रेन, जॉर्जिया जैसे देश जो पहले कभी यूएसएसआर का पार्ट हुआ करते थे वो नाटो का पार्ट ना बन पाए। लेकिन यूएसए का कहना है ये तो आप अपना डिसीज़न इंपोज कर रहे हो यूक्रेन के ऊपर, ये उनकी सोवरेनिटी का उल्लंघन है। इवन कजाकिस्तान में अनरेस्ट देखने को मिल रहा है। कजाकिस्तान ने सीएसटीओ ट्रीटी के तहत यानी कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन से कजाकिस्तान में अनरेस्ट को दबाने के लिए ट्रूप्स डिप्लॉय करने को कहा, तो रशिया, आर्मेनिया, बेलारूस इन सब देशों की फोर्सेज आई कजाकिस्तान में प्रोटेस्टर्स को दबाने के लिए, लेकिन यूएसए को यह बात अच्छी नहीं लगी। तो कहने का मतलब क्या हुआ? कहने का मतलब देखो ये हुआ कि आने वाले दिनों में ना यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज एक तरफ, रशिया, चाइना ये देश दूसरी तरफ, ये सिचुएशन और भी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। कई सारे देशों में तो कू हुआ, वहां पे सिचुएशन खराब है, जैसे इथोपिया, लीबिया, नॉर्थ अफ्रीका और वेस्ट एशिया के कुछ रीजन्स, यहाँ पर अभी फिलहाल इंस्टेबिलिटी है। इसके बाद बात की जाती है तालिबान की। तालिबान फिर से सत्ता में आ गया अफगानिस्तान में। तो तालिबान के सत्ता में आने के बाद इस रीजन में, खास करके अफगानिस्तान में कुछ और जो आतंकी ग्रुप्स हैं ना, वो और ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं, जैसे पाकिस्तान में टीटीपी, तहरीक तालिबान, उनको एक नई तरह की एनर्जी मिल गई है। पाकिस्तान को लगता था कि अफगानिस्तान में अगर तालिबान का रूल आ जाता है तो हमारे लिए फ़ायदा है, लेकिन अब पाकिस्तान को भी समझ में आ रहा है कि तालिबान को कंट्रोल करना आसान नहीं है। तालिबान को आप कठपुतली की तरह नचा नहीं सकते। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर काफ़ी बार टेंशन्स देखने को मिलती है, आपस में फेंसिंग को लेकर टेंशन्स देखने को मिल रही हैं। और दूसरा टीटीपी, तहरीक तालिबान और ज़्यादा एक्टिव हो गई है पाकिस्तान में। इवन देखो आरोप ये भी लगता है कि तालिबान के या फिर तहरीक तालिबान के कई सारे फॉरेन मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ भी संबंध हैं, जैसे अलकायदा। तो अगर यही सब चलता रहा तो आने वाले दिनों में यूरोपियन कंट्रीज में या फिर वेस्टर्न कंट्रीज में भी मेजर अटैक देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि 9/11। चिंता की बात देखो ये है, इवन इंडिया के ईस्टर्न फ्रंट पर भी, इंडोनेशिया में भी रेडिकल इस्लामिस्ट एक्टिविटीज़ का रिसर्जेंस देखने को मिल रहा है। इंडोनेशिया में एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन है जेमा इस्लामिया, ये इंडोनेशिया में और ज़्यादा एक्टिव हो गई है। तो आने वाले समय में टेरर एक्टिविटीज़ ज़्यादा देखी जा, जा सकती हैं इंडोनेशिया में। इसके बाद देखो नेक्स्ट एस्पेक्ट है एस्पेक्ट है बॉर्डर इशू का। चाइना के साथ अभी हमारा बॉर्डर इशू है, आपको पता है, लद्दाख में टेंशन हैं, दोनों देशों की फोर्सेज आमने सामने हैं। 2022 में ये प्रॉब्लम सोल्व होगी, ऐसी संभावना कम दिखाई देती है। हाँ, बल्कि और पॉइंट्स पर भी हो सकता है इंडिया और चाइना की फोर्सेज आमने सामने आ जाएँ। अभी तो सिर्फ लद्दाख में है ना, अरुणाचल प्रदेश में हो सकता है, उत्तराखंड में या फिर सिक्किम में, दूसरे एरियाज में भी इंडिया और चाइना की फोर्सेज आमने सामने आ सकती हैं। समाधान होगा प्रॉब्लम का, ऐसी संभावना राइटर कम जताते हैं। तो इंडिया के सामने चैलेंज ये है कैसे चाइना की चुनौती से निपटा जाए, चाइना का कैसे सामना किया जाए। चाइना देखो ऐसी ऐसी धमकी भी दे रहा है कि हम इवन कन्वेंशनल वारफेयर में भी लो यील्ड न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल करेंगे। तो इंडिया को भी अपना पब्लिक पोस्चर जो है वो रिलीज करना चाहिए इस इशू पर कि अगर China low yield nuclear weapons use करता है इवन कन्वेंशनल वारफेयर में तो इंडिया कैसे जवाब देगा। इवन इंडियन ओशन में चाइना की जो थ्रेट है ना, उससे निपटने के लिए इंडिया को अब ठोस कदम उठाने होंगे, क्योंकि चाइना जो है वो nuclear power ballistic missile submarine को एग्जिबिट करता है का, काफ़ी बार इंडियन ओशन में। तो ये इंडिया के लिए चुनौती है। तो कैसे इंडिया इस चुनौती का सामना करेगा, इसके लिए ठोस रणनीति हमारे देश की मिलिट्री को बनानी होगी। इवन देखो सेंट्रल एशिया में, वेस्ट एशिया में, यहाँ पर भी इंडिया को कड़ी बैलेंसिंग करनी होगी। वेस्ट एशिया में जैसे देखो वहां पर भी एक क्वाड इमर्ज होकर आ रहा है ना, जिसमें ये सारे देश हैं, यूएई, इजराइल, यूएसए और इंडिया। अब एक तरफ देखो वेस्ट एशिया के क्वाड का मेंबर इंडिया बनेगा तो ईरान तो नाराज होगा ना, दोनों के बीच में कैसे इंडिया बैलेंस कर पाएगा ये देखने वाली बात होगी। इवन सेंट्रल एशिया में अभी अगर मान लीजिए रशिया और यूएस के बीच टकराव देखने को मिलता है वहां पे, तो इंडिया किसका साथ देगा? रशिया इंडिया का ट्रेडिशनल पार्टनर है और यूएसए के साथ अभी हमारी दोस्ती अच्छी है। तो बोलना आसान होता है कि इंडिया को विभिन्न देशों के साथ रिश्तों के बीच बैलेंस इस्टेब्लिश करना होगा, लेकिन बहुत बार देखो ये बैलेंस इस्टेब्लिश करना बहुत मुश्किल होता है। दो दुश्मन हैं ए और बी, दोनों दुश्मनों के साथ एक समय में दोस्ती मेंटेन करना बहुत बार मुश्किल हो जाता है। जब ए या बी में से कोई एक बोल दे या तो आप हमारे साथ हो या हमारे खिलाफ हो, तो बताओ इंडिया क्या करेगा? इंडिया फिर बीच में नहीं रह सकता, टाइट रोप पे नहीं चल सकता फिर इंडिया ऐसी सिचुएशन में। तो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी को बहुत से चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे 2022 में, और हमारे डिप्लोमेट्स को, पॉलिसी मेकर्स को, लीडर्स को तैयार रहना होगा उन चैलेंजेस का सामना करने के।